श्री गनेशाय नमुह सुप्रभात इद्यार्थी मित्रो आजे आपने श्री गोविंद गुरु युनिवर्सिती गुद्रा मा एमे सैमिस्टर टू सोशल एकोनोमिक्स इस्ट्री ओफ इंडिया 15-16-82-18-80 एटले के बारतनों सामाजिक औने आर्थिक इतिहास इस्विशन 1526 इस्विशन अधार्ष बाग एक जे MSM2 नी पेपर नंबर छना विद्यार्थो ना अभ्यास्क्रम मुजब ओनलाइन परिक्साने द्यान मराखी औने आ विडियो बनावु छू तो दरेक इध्यार्थी मित्रो ध्यान्थी सामबर जो अने एन्युल एक्जाम म स्वाटका आमती गणा प्रष्ण पूछाय तेम छे अने GPSC और UPSC तथा टेट ता तथा PSI नी परिक्षानी अंदर थी पन बारतना सामाजी कने आर्थीक इत्यास मा थी गणा बद्या प्रष्णों पूछाय छे जो मित्रो प्रष्ण जे कि मुगल सामराज्य नी स्थापना कौने करी हती तो जवाब नियंदर शे कुतुवध्दिन अय बक तो अ जवाब नहीं आवे काण के दिल्ली सल्थन अज जे बार्षो छथी 1526 नो समय गाणों छे यहीरुद्दिन महमद बाबर तो मित्रो आनो जवाब आवसे मोगल सामराज्यनी स्थापना करना जहीरुद्दिन महमद बाबर हतो जो मित्रो एव पुछाए कि बाबर एक क्वाणू अन्त लावी औने मोगल सामराज्यनो पायो नाखे वतो तो सल्तनत युगनो अन्तिम इब्राहिम लोधी लोधी वन्सनो जे अन्तिम राजा आतो इब्राहिम लोधी औने बाबर वच्चे पाणिपत्ना मेदान मा युद थ अन्तिम आयुदिन अंदर जहीरुद्दिन महम्मद बाबर नी पासे फक्ट 12 जान्यों सैन्य हातो जारे इब्राहिम लोधी पासे एक लाखनों शैन्य हातो छता पण जहीरुद्दिन महम्मद बाबरे बप्पोर सुधी मा सवारे युद्यूत नो प्रारंभ थायो अन्य बप्पोरे बार वाग्या सुधी आ बार अजान्य साथे आ जीती गयो अने त्यार पछी मोगल सामराज्येनों पायो नाक्यो तो अने वर ओप सायंस नी द्रश्टी ये पन इने आधुनिक पिरियाड तरीके उडख्वा मावेचे कारण के बाबर जीती गयो अने प्रमुक कारणे हतु के तोपो लई अने युद करवा गयो अने तालिम बद्ध सैनी कातु जयारे इब्राहेम लोधी पासे सामान्य तरवाल अने तीर कामठा लई अने युद करवा आवे हता प्रश्ण नंबर बे तुजुक ए बाबरी ग्रंध कई भाषा मा लखायो हतो तो मित्रों इनो जवाबाव से तुजुक ए बाबरी ए तूर्की भाषा नी अन्दर लखायो हतो नंबर त्रण मोगल सामराज्य नो शमय कई हतो तो बार्शो छती पंदर्शो चववीस तो न मित्रों इन दिल्ली सल्तनक नो समय हतो एKitले मोगल सामराज्य नो समय छे एमा जवाब आवसे ब इस्वीशन 1526 अदार्शो ने 57 सुदीयों अधावर्शो सत्तावान नी अंदर अंग्रे जोए एना अंतिम जे बाद सा तो एने अधावर्शो सत्तावान ना युदनी अंदर बाद दूर सा जफर बिजाने हरावी अने एने पदब्रस्ट करेवात। एटने समय आवसे 156 ती अडार्शो सत्तावन नंबर चार हुमायूना पितानू नाम जणाव तो अ जवाबावसे बाबर नो दिक्रो हुमायू हतो तो जवाबावसे बाबर प्राश्ण पाच सेरसाना मेसूली तथा नाना विभागना वलाने काया नाम थी ओडख्वामा चे मित्रों दिवान ए वजीर जे मैसूल अने नाना विभागनो वलो हतो नंबर चार दिने इलाही दर्मनी स्थापना क्वाने करी हती तो मित्रों दिने इलाही दर्मनी स्थापना ए अकबरे करी हती यतले जवाबावसे अकबर नंबर सात कया मोगल बाश्ण ना समय ने श शुवण यूग तरीके उडख्वामा आवे छे। जवाब अनी अंदर लख्युए चंद्रगुप्त बीजो ब सार्जाहा अनिक अकबर। तो अनी अंदर चंद्रगुप्त बीजाने पन सुवण यूग हतो परन्तु ये मोगल सामराज्या ना हतो एक गुप्त यूग ना प अकबर अने सा जहा तो तमारे जवाब नी अंदर लख्वानुशे ब सा जहाना यूग ने पन सुवण यूग तरीके उडख्वामा आवे छे। प्राचिन बारत मां पुछुए तो चंद्रगुप्त बीजो उर्खे विक्रमा दित्या। नंबर आट जाहागीर नी बेगम नू नाम शो हतु तो मित्रो ओ जवाब आवसे नूर जहां बेगम नूर जहां बेगम ए जहांगीर नी पत्नी नू नाम हतु परन्तु एहो पूछवावाँ एनने जग्या एहो जवाब आपे हो है कि मेरू ने शा बेगम तो मेरू ने शा बेगम जेने एनू साच्चु न परन्तु जहांगीरे नूर जहां नी उपाधिये ना पेली एटले इने नूर जहां बेगम तरीके पन उड़कवा मा आउतु दू अप्सन नी अंदर नूर जहां बेगम ना बडले जो मेरू निशा बेगम लख्यू होए तो ये पन जवाब साच्चो थाए पन अहिए आपई छे नूर जहां बेगम एटले तमारे जवाब लख्यू नूर जहां बेगम आउपरांदेने हिंदू कन्याओ साथे पन लगन करेला ये मती सवती अगत्यनी बीजी जे कन्या शे ए आमेरना राजा भगवान दासनी पुत्री मानबाई साथे पन लगन करेला पन अहिए बेगम सब्दव आपने शेटले आपणे मुश्कलिम नूर जहां बेगम आवशे नेक्स्ट प्रश्ण नम्बर नौ ताज महल कया मोगल बास साए बंधावयो हतो अकबर जहांगीर के सार जहां पजवाब आवसे मित्रो सार जहां ये ताज महल बंधावयो हतो महल नौ ये बंधावयो हतो तो तामारे मित्रो सार जवाब आवसे इसमीशन्होडशोने 32 से शोर्श्ण निअंदर ताज महल बास नौ शरू थाए लू यहुँ पुछवा मायू के ताज महल नू बादकाम केटला वरस सुधी चाली हतु तो तमारे मित्र इनो जवाबावसे 22 वरस सुधी चाली हतु पड़ यहुँ पुछवा मायू है परिक्षामा के ताज महल नू बादकाम क्यारे पूर्ण थयू तो इनो जवाबावसे इस व 153 माते पूरू थयू हतु काम बराबर अने एउ बुच्वा मावे मित्रों के ताज मेहल नी डिजाइन क्वाने बनाई थी तो इनु नामा उसे उस्ताद एहमद लाहोरिये बनावी हती प्राश्ण नमबर दस अबूल फजल मोही उद्दिन महमद कया बास्ता नु नाम छे जो आक्खु नाम छे ने अबूल फजल मोही उद्दिन ए अउरंग जयब नु नाम छे ले तमारे जवाब आवशे बौ त्यार पची अग्यार मोँ प्राश्ण जे के हुमायू नामा कई भाशामा लखायेलू छे तूर्की भाशामा तो नहीं आवे फार्सी भाशामा लखायेलू कही बासा में लखाई जमीत्रों फार्सी बासा मां पंड इहू पुच्वा मा है के हुमा ईव नामा कौने लखी तू तो इन्ह जवाब आवसे गुल बदन बेगमे लखेलू अनि इहू पुच्वा मां के गुल बदन बेगम छे ए कौन हता तो हुमायू नी नहनी ब्यान्नू नामतू गुलबदन बेगम। एटले एना बैनी यादमा एने आ हुमायू नामा नामनो ग्रंथ फार्षी भासामा लख्यो हतो। प्रष्ण नंबर बार आईने ए अकबरी नी रचना क्वाने करी हती। गुलबदन बेगम नहीं आगाकान के तो हुमायू नामा लखेलू। एटले बह आवसे अबुल फजले आईने ए अकबरी लखेली। बराबर अकबर विशे नो आग्रण चेना अंदर थी बदा हिस्टोरीकल एविडन्स प्राप्त थाई छे। पड़े हुमायू पुछ्वामायू वे के अबुल फजले नीचे नामा थी कयो ग्रंथ लखेलो। पड़ेमा जो जवाबमा आईने अकबरी न आपी होए तो एना बरले अकबर नामा आपी होए तो एने अबुल फजले ब्या ग्रंथ लखेली। एक अकबर नामा एने बिजु आईने ए अकबरी है। टले एपन तमे याद राग जो मीत्रो। प्राष्ण नंबर तेर निच्चे नामा थी कया बादसाए हिंदुओ पासे थी पुनह जजिया वेरो उग्रावानू शरू करिय। हतो तेनो जवाबावसे अवरंग जयाबे। प्राष्ण नंबर चौद बाबर नी पुत्री गुल बदन बेगमे निच्चे नामा थी कयो गुन्त लख्यो। बाबर नी पुत्री ले बाबर नो दिकरो हुमायु अने हुमायु नी नानी बेननु नाम अतु गुल बदन बेगम बराबर इने कयो ग्रंत लखेलो तो जवाब आवसेब हुमायु नामा बेरी गुड पची नमबर पंदर हुमायु ये पुत्र ना जन्मनी खुशीमा शैनी कोमा शुव एहची वतु कस्तूरी महदी कया ख्रोट जवाब आवसे कस्तूरी ये उमायु ये उमानतो तो के महरो दिकरो मुटो थई अने कस्तूरी नी जेम सुवाश फ्यालाव से बराबर इने ए वात अकिकत साची पन थाएली प्रस्ट नमबर शोड ताज महलने डिजाइन कोणे तयार करी हती जो मित्रो मैं हमने प्रस्ट नहुने बहु अलग अलग रिते फराइन पूछाए तो ये तिया एमा समझाई तू तमना आजवाब आवडों जुए कि ताज महल ने डिसाइंग को अने तयार करे ली तो उस्ताद इशा येनू आखुनाम जे उस्ताद इशा एहमद लाहोरी ये तयार करी हती बराबर अने ताज महल जे रे बनी गई हुने तयार पची आ लाहोरी ने सार जहाए जहांगी रे येने नादीर उस असर नी उपाधी पन आपी हती सार जहाए तयार करेलू मयूराशन कोण उठावी गई हतु तो मित्रो ए समयनू सौथी किम्ती हतु आ मयूराशन ताज महल करता पण महगू बनेलू हतु शा माटे काणके मयूराशन नी अंदर ये वखतनो कोही नूर हिरो जडेलू हतु एटले रत्नो धी जरीर हतु एमा सौथी किम्ती मा किम्ती ए कोही नूर छे ए जडेलू हतु अन्या आ नादिर्शा उपाड़ी गएतु एकले जवाब आवसे ब नादिर्शा अधार जाहंगीर ना दर्बार मा नियाय माटे नो जे घंट हतो ए घंटने साकल कई धातु नी हती तो इनो जवाब आवसे सोना नी धातु नी हती ओग्णिस्म प्रश्णे जे के भारत मा तमा कू कौन लावियू हतु तो इनी अंदर आवसे को जवाब फिरंगियो लावया हता अवे जोडका पन पूछी सकाए तो जोडका ना पन अपने आठ प्रश्णों काल्याज आईयम्पी तो ध्यांति सामबर जो के योग्य जोड का जोड तो अनी अंदर लखी जे जहिरुद्दिन महंमद बाबर तो आपने आब आजू जोए जोई लेंदर आवसे के जहिरुद्दिन महंमद बाबर तो ए चौद मी फिबुरु आरी अनने इस्वीशन चौद्द्दमी 83 अंदर एनो जन्मत है हो हतो बराबर यहो पूछ ना राज्य मां, काई जग्याई जन्मा थैलो तो फरक ना राज्य मां, क्यारे थैलो तो चौचो ने त्यासी मां, पराबग, पई नमबर बे, नसीरुद्दिन महम्मद हुमायू, तो अवे एनी पन जन्मानी जवाच्चा नी अंदर, मोटा बागे तमे बनी अंदर वाची पहला वाची लो तो ध्यानती ख्यालावे तो बधी जन्मनी तारीख होआ पेली है तो नसीरुद्दीन महम्मद हुमायू जे 6 मार्च नी अंदर तेनो जन्मत हयो काबूल मुका में यह जग्याए थाईलों काबूल मुका में यनो जन्मत हयो हतो। त्यार पाची जलाल उद्दिन महम्मद अक्बर नमबर त्रोण तो एनो जन्म क्या रहे थेलो तो पंदर मी अक्टोबर अने पंदर सोने 42 नी अंदर अमर कोट ना किल्ला मा एनो जन्म थयो हतो नमबर चार सेर्षा सुरी एनो बिजुनाम एटले मूर नाम साच्चुनाम अतु फरीद खान अथो फरीद खान तरीके ओड़ खातो तो एनो मूर नाम अने सेर्षा सुरी इनो नाम धारण करीतु नोटा थया पच्छी एटले एनी आम आवसे सुल्तान ए आदिल नी उपाधिये ने प्राप्त करेली सेर्षा सुरी एटले एने चोथा नी अंदर त्रीजो जवाब आवसे विकल्प नंबर पाँच जहांगीर तो नंबर पाँच जे जहांगीर जे ए जहांगीर ने अंदर विकल्प मा सुवाब से तो तीसमी अगस्ट और पंदर सु अग्णो सित्तेर मा जहांगीर नो जन्मत है होतो कही जग्या ए तो फतेपूर सिक्री नी अंदर एनो जन्मत है होतो ले नो विकल्प आवसे छ पजी छट्टो विकल्प छे सा जहां तो सा जहां तो ये पाचमी जान्निवारी याने पंदर सुने बाणूनी अंदर जन्मेलो लाहोर मुका में बराबर जे हाल पाकिस्तान मा साथ मुझे मोहित दीन महम्मद अवरंग जेप तो ये नवेंबर अने सुर्षो ने अधार नी अंदर एनो जन्मत है लो कई जग्या है तो दाहोद ये वक्कते दोहद नामत अने पाचरती दाहोद पड़िए तो आपड़ा गुजरात मा वेला दाहोद गोत्रात यागर ज त्या अने चेल्लू जे आटमो बागदूर्षा बिजो तो बागदूर्षा बिजो क्वण अतो जे अंतिम मोगल सासक अतो अने अटार सो सत्तावन ना बढ़वामा येनू पतन थयू अने मोगल सामराज्येनो अनताव विद्ध्यार्थी मित्रों विद्ध्यार्थी मित्रों दन्यवाद तम्हे आखो विडियो सामलवे बदल अने प्रोफेसर राज्येसमेता ना प्रणाम अने दरेक विद्ध्यार्थी मित्रों अने अंदर योग्य तमने लागे तो कोमेंट आप जो तमारो भाग दे पन आनी अन्दर रजु करीशु परीक्साना अगत्याना प्रश्णों और पजी अमेेच्यार मेपडर ना पंड वीडियो रजु करीशुं। लेव मास्टर दिग्री नी सिरीस्त सरु करीचे जैसी कर्श्ट्न।